Yes sir. चलो आज भी एक कहानी सुनाते हैं, ठीक है। एक बार एक गांव में दो बच्चे होते हैं, ठीक है। दोनों दोस्त होते हैं, बहुत अच्छे बढ़िया दोस्त। एक की उम्र होती है सात साल और एक की उम्र होती है आठ साल, ठीक है। छोटे बच्चे होते हैं दोनों, एक की सात साल और एक की आठ साल। दोनों बहुत खेलते हैं, पूरे दिन खेलते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, साथ में खाते हैं, बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। एक दिन वो खेलते खेलते गांव के बाहर चले जाते हैं। जैसे ये तुम्हारा गांव है, बच्चे खेलते खेलते बाहर चले गए, तो वैसे ही वो दोनों बच्चे खेलते खेलते बाहर चले जाते हैं। समझ में आ रहा है? जब खेलते खेलते बाहर जाते हैं तो गांव के बाहर एक कुआं होता है। कुआं जानते हो?
Yes sir.
उसी के बाहर वो कंचे खेल रहे होते हैं। जैसे तुम लोग कंचे खेलते हो, तो एक कंचा कुएं में गिर जाता है। तो वो जो एक दोस्त होता है जिसका कंचा गिरता है, वो ऐसे झांकता है, उसका पैर फिसल जाता है और वो भी कुएं में गिर जाता है। जो दो दोस्त होते हैं उनमें से एक दोस्त कुएं में गिर जाता है जिसकी उम्र आठ साल होती है। जो बड़ा होता है एक साल, वो कुएं में जाके गिर जाता है। अब जो छोटा वाला होता है, जो उसका दोस्त होता है, वो चिल्लाने लगता है, बचाओ बचाओ मेरे दोस्त को, बचाओ बचाओ मेरे दोस्त को। लेकिन वो गांव के काफ़ी बाहर होते हैं, वहाँ कोई नहीं होता, दूर तक देखता कोई नहीं, और वो अंदर से उसका दोस्त चिल्ला रहा होता है, बचाओ बचाओ। और जो कुएं की एक पट्टी होती है छोटी छोटी, उसको वो पकड़े होता है और अंदर से चिल्ला रहा होता है, बचाओ बचाओ। और बाहर से उसका दोस्त किसी को बुला रहा होता है कि बचाओ बचाओ। देखता कोई दिखाई नहीं दे रहा, तो एक रस्सी पड़ी होती है, उसमें बाल्टी बंधी होती है, ठीक है, पानी निकालने वाली कुएं के पास पड़ी होती है, और वो उसको उसके अंदर डाल देता है। जो बच्चा होता है सात साल का, जब उसे कोई नहीं दिखता तो क्या करता है, उस रस्सी को
डाल देता है।
और बोलता है अपने दोस्त को, तुम इसको पकड़ लो। वो उसको पकड़ लेता है और जो छोटा बच्चा होता है वो बहुत उसको खींचने लगता है, पूरी ताकत लगाता है, खींचने लगता है, पूरी ताकत लगाता है, पूरा पसीना पसीना, हाथ उसके छिल रहे होते हैं, लेकिन वो खींचता रहता है। एक घंटा हो जाता है खींचते खींचते। एक घंटे बाद वो अपने दोस्त को बचा लेता है, अपने दोस्त को बचा लेता है। अब दोनों परेशान कि भाई एक के हाथ छिले, एक पूरा गीला मिट्टी से लथपथ, कि भाई घर जाएंगे तो पीटे जाएंगे। डरते डराते घर जाते हैं।
मम्मी देखती है उनकी, मार लगाना शुरू कर देती है, पूछती है कैसे कपड़े गीले कर लिए, कैसे गंदे हो गए। तो वो बोलता है कि ये दोस्त मेरा कुएं में गिर गया था और मैंने इसको बाहर निकाला तो मैं गंदा हो गया, मेरे कपड़े गंदे हो गए। तो उसकी मम्मी और पीटती है कि ये 8 साल का, तू 7 साल का, कैसे इसको बचा सकता है, वो भी इतने गहरे कुएं से इसको निकाल सकता है, हो ही नहीं सकता। लेकिन वो कह रहा है नहीं मैंने निकाला, मैंने बचाया इसको, मैंने निकाला। लेकिन वो विश्वास ही नहीं कर रहे होते। पड़ोस वालों को बुलाते हैं, वो लोग भी कहते हैं हो ही नहीं सकता ये, ये पॉसिबल ही नहीं है, हो ही नहीं सकता ये कि ये इसको बचा ले, ये एक साल छोटा भी है और भारी भी है, इतने गहरे कुएं से कैसे निकाल सकता है। फिर वो लोग गांव के एक बुजुर्ग के पास जाते हैं, बूढ़े आदमी के पास जाते हैं और अपनी वो उस गांव का सबसे समझदार इंसान होता है, उसको बताते हैं कि ऐसा ऐसा ये बच्चे बोल रहे हैं कि वो गिर गया था पानी में और मैंने बचाया है। तो गांव का जो वो समझदार व्यक्ति होता है, बुजुर्ग, वो कहता है ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि जब इसने उसे बचाया तब वहाँ पर कोई ये बताने वाला नहीं था, जैसे तुम लोग कह रहे हो ये नहीं हो सकता, ये नहीं कर सकते, वहाँ पर कोई नहीं था इस बच्चे को बताने वाला कि तुम ये नहीं कर सकते हो। जब किसी को ये अंदर से एहसास हो जाता है, जब कोई दूसरा ये कहने वाला नहीं होता कि ये नहीं कर सकते हो, तो वो इंसान वो चीज़ कर लेता है। जैसे तुम लोग गांव के हो, गांव में पढ़ रहे हो, यहाँ पे अच्छा स्कूल भी नहीं है, अच्छी पढ़ाई भी नहीं होती, और जब तुम कहो कि मुझे आईएएस बनना है तो लोग कहेंगे अरे ये नहीं, ये कैसे हो पाएगा, कर ही नहीं सकती, ना तुम्हारे यहाँ पढ़ाई होती ना कुछ होता है। लेकिन वहाँ उसे कोई बताने वाला नहीं था उस बच्चे को कि तुम नहीं कर सकते, इसीलिए उसने कर लिया। जब तुम्हें कोई ये बताने वाला ना हो ना कि ये तुम नहीं कर सकते, तो तुम वो काम कर सकते हो, समझ सकते हो। तो हर काम दुनिया में पॉसिबल है, लेकिन लगन होनी चाहिए। उस छोटे बच्चे को लगन थी कि मुझे अपने दोस्त को बचाना है किसी भी हाल में, क्योंकि वहाँ कोई दूसरा है नहीं उसको बचाने वाला, मुझको ही बचाना पड़ेगा। ऐसे ही जब तुम्हारे अंदर प्रेरणा आ जाएगी कि हमको ही अपने परिवार के लिए खड़ा होना है, हमको ही कुछ करके दिखाना है, हमको ही आगे बढ़ना है, तब आप लोग भी अपने जीवन में बहुत कुछ कर सकते हो। तो क्या सीखा इस कहानी से, बताओ क्या सीखा?
कि अगर हम जो चीज़ ठान लें वो ज़रूर कर सकते हैं, चाहे लोग कितना भी ना ना करते रहें। समझ गए? जब हमारे दिमाग में कोई चीज़ डिटर्मिनेशन आ जाए कि ये काम हमको करना है और हम कर सकते हैं, तो वो काम आप ज़रूर कर सकते हैं। इस कहानी से हमको ये सीखने को मिला।